भारत सरकार में एक मंत्री हैं जो बहुत कम बोलते हैं, मीडिया में भी कम ही दिखाई देते हैं, लेकिन आजकल वो बोल रहे हैं, खुलकर बोल रहे हैं और भरपूर बोल रहे हैं। हम बात कर रहे हैं देश के विदेश मंत्री S Jaishankar की। नमस्कार, मैं हूं आदित्य और आप देख रहे हैं Uncut. भारत में लोकतंत्र को लेकर पश्चिमी देशों ने फिर से ज्ञान देना शुरू कर दिया है। देश में लगभग ढाई महीने से किसान आंदोलन चल रहा है। 26 जनवरी को देश की राजधानी में जो कुछ बवाल कटा उस पर ब्रिटिश संसद में चर्चा हुई। ब्रिटेन की संसद ने कहा कि भारत में लोकतंत्र खतरे में है, सिविल राइट्स अब सुरक्षित नहीं है। इसके अलावा कुछ दिन पहले ही अमेरिका में स्थित गवर्नमेंट फंडेड संस्था फ्रीडम हाउस ने भी एक रिपोर्ट जारी की थी। रिपोर्ट का नाम था freedom in the world 2021। Freedom in the world एक एनुअल ग्लोबल रिपोर्ट है जिनमें दुनिया भर के देशों में राजनीतिक और नागरिक स्वतंत्रता का आकलन किया जाता है। इसके अलावा इसमें कुछ चुनिंदा जगहों को मानवीय और राजनीतिक स्वतंत्रता के कई मानकों पर परखा जाता है। सभी मानकों के आधार पर इस रिपोर्ट में देशों को स्कोर दिया जाता है। 2021 में पब्लिश हुई इस रिपोर्ट में 1 जनवरी 2020 से लेकर 31 दिसंबर 2020 के बीच एक सौ पंचानवे देशों के तमाम घटनाक्रमों का विश्लेषण किया गया है। भारत के बारे में संस्था ने कहा है कि भारत एक मल्टी पार्टी डेमोक्रेसी है। बावजूद इसके प्रधानमंत्री narendra modi और उनकी हिंदू राष्ट्रवादी भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मुस्लिम आबादी को प्रभावित करने वाली बढ़ती हिंसा की अगुवाई की है। अब देश के विदेश मंत्री ने इन दोनों मुद्दों पर जवाब दिया है और सूद समेत सवाल भी पूछा है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में एक भारतीय छात्रा को विरोध के कारण इस्तीफा देना पड़ा। उस छात्रा का नाम था rashmi samant, जो स्टूडेंट यूनियन की प्रेसिडेंट चुनी गई थी। रश्मि को उनके कुछ पुराने सोशल मीडिया पोस्ट के लिए जमकर निशाना बनाया गया। इस मामले पर विदेश मंत्री ने राज्यसभा में कहा कि हम महात्मा गांधी के देश के लोग हैं, हम नस्लवाद के मुद्दे को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तब तो बिल्कुल नहीं जब यह उस देश में हो रहा हो जहां बड़ी संख्या में भारतीय रहते हों। इसके अलावा विदेश मंत्री ने फ्रीडम हाउस की रिपोर्ट पर भी जवाब दिया। एक चैनल के इंटरव्यू में फ्रीडम हाउस की रिपोर्ट के बारे में पूछे जाने पर विदेश मंत्री S Jaishankar ने कहा था कि आप जिन रिपोर्ट्स की बात कर रहे हैं उनमें लोकतंत्र और निरंकुश शासन का जिक्र किया गया है, पर यह डेमोक्रेसी या ऑटोक्रेसी की बात नहीं है, बल्कि ये हिपोक्रेसी की बात है। ये वो लोग हैं जिनके हिसाब से चीज़ें नहीं होती तो उनके पेट में दर्द होने लगता है। ब्रिटेन और भारत के बीच आजकल राजनीतिक तौर पर काफ़ी कहासुनी चल रही है। आगे जो कुछ भी अपडेट होगा आप तक पहुंचाया जाएगा। आप देख रहे थे Uncut. शुक्रिया।